तो नमस्कार दोस्तों, देखिए हम राजस्थान जीके के डेली पांच प्रश्न देखते हैं। सुबह ग्यारह बजे आपके वीडियो आता है और एक प्रश्न आपसे पूछा जाता है जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना होता है। तो देखिए कल मैंने आपसे एक सिंपल सा प्रश्न पूछा था, किस शैली में पशु पक्षियों व जानवरों का महत्वपूर्ण स्थान है? तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने बूंदी शैली, ऑप्शन ए है इसका करेक्ट आंसर। और देखिए बूंदी शैली का स्वर्णकाल किसे कहते हैं अपने? स्वर्णकाल अगर पूछ ले तो अपने उमेद सिंह के शासनकाल को, उमेद सिंह के शासनकाल को अपने बूंदी शैली का स्वर्णकाल कहा जाता है। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। तो देखिए इस वीडियो को अगर पांच प्रश्न देखें तो पहला प्रश्न में क्या कह रहा है, पुष्कर मेले का प्रमुख आकर्षण आकर्षण क्या है अपने? ऊँट की दौड़, पशु मेला, हस्तशिल्प या उपयुक्त सभी। तो देखिए पुष्कर मेले का प्रमुख आकर्षण अगर पूछा जाए तो अपने उपयुक्त सभी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, क्योंकि देखिए ऊँटों की दौड़ भी प्रसिद्ध है, पुष्कर एक पशु मेला है और अपने हस्तशिल्प के लिए भी प्रसिद्ध है। और देखिए पुष्कर मेले की अगर बात करें तो ये कब आयोजित होता है, कब बढ़ता है पुष्कर मेला अपने? कार्तिक पूर्णिमा के दिन, कार्तिक पूर्णिमा के दिन अपने पुष्कर मेला भरता है। और सबसे ज़्यादा विदेशी पर्यटक भी अपने इसी मेले में आते हैं, ये भी आप ध्यान रखें, ये भी पूछा गया प्रश्न है। और देखिए कार्तिक पूर्णिमा के दिन अपने कोलायत का जो बीकानेर मेला है, बीकानेर में भरता है, ये भी भरता है कार्तिक पूर्णिमा पूर्णिमा के दिन ही। तो आपको ध्यान रखना है, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, किस शासक के काल में मेवाड़ में चितेरों की ओवरी के नाम से कला विद्यालय खोला गया था? तो देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। तो देखिए हम पिछले वीडियो में एक प्रश्न देखा था हमने कि मेवाड़ की चित्रकला शैली का स्वर्ण काल किसका काल माना जाता है? तो देखिए महाराणा जगत सिंह प्रथम का काल अपने मेवाड़ चित्रकला शैली का स्वर्ण काल माना जाता है। और इनके काल में ही अपने मेवाड़ में चित्तेरों की ओवरी या फिर इनको अगर आ जाए तस्वीरारो कारखानों, तस्वीरारो कारखानों, ये इसका दूसरा नाम है, ये दोनों आ जाए तो एक ही बात है। इसके नाम से अपने कला विद्यालय खोला गया था। तो अपना ऑप्शन सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन सी एकदम सही आंसर है। अगला प्रश्न है, अकबर ने मोटा राजा उदय सिंह को कलीज खां के साथ कहाँ का प्रशासक नियुक्त किया था? तो देखिए अकबर ने मोटा राजा उदय सिंह को अपने कलीज खां के साथ अपने लाहौर का प्रशासक नियुक्त किया था। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, लाहौर का प्रशासक। और पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि चंद्रसेन की मृत्यु के बाद जोधपुर का शासक अकबर ने किसको बनाया था अपने? तो मोटा राजा उदय सिंह को बनाया था। और मारवाड़ में सबसे पहले अधीनता स्वीकार करने वाला भी अपने ये यही है। तो ऑप्शन सी इसका एकदम सही आंसर है। देखिए जो भी हम इस सीरीज में प्रश्न देखते हैं सारे के सारे पिछले एग्जामों में पूछे गए प्रश्न होते हैं।
अगला प्रश्न है, राजस्थान में राजपूतों में पाती पर्वन की प्रथा को पुनर्जीवित करने वाला शासक कौन है? तो देखिए पाती पर्वन की प्रथा को पुनर्जीवित करने वाले शासक कौन है? अपने राणा सांगा। ऑप्शन बी है इसका करेक्ट आंसर। देखिए जब 1527 में बाबर और अपने राणा सांगा के मध्य अपने खानवा का युद्ध हुआ था, खानवा का युद्ध, तब यह प्रथा को अपने राणा सांगा के द्वारा अपनाया गया था। पाती पर्वन की प्रथा क्या है अपने? तो देखिए दूसरी रियासतों के राजाओं को भी अपने इस युद्ध में शामिल होने के लिए अपने अपने पक्ष से लड़ने के लिए आमंत्रित करना, ये अपने पाती पर्वन की प्रथा है। तो अपने 1527 में जो खानवा का युद्ध हुआ था, इसमें अपने राणा सांगा ने यह प्रथा पुनर्जीवित की थी वापस। अगला प्रश्न है, अलट ने वराह मंदिर का निर्माण कहाँ कराया था? तो देखिए क्या हो जाएगा इसका आंसर, अलट ने वराह मंदिर का निर्माण। देखिए एक तो अपने वराह मंदिर अपने कहाँ स्थित है? एक तो वराह मंदिर अपने पुष्कर में स्थित है। पुष्कर वाले वराह मंदिर का निर्माण किसने कराया था? आना जी ने कराया था, जिन्होंने आना सागर का निर्माण भी करवाया है। तो देखिए एक वराह मंदिर अपने पुष्कर में है और अल्लट के द्वारा जो वराह मंदिर का निर्माण कराया गया था ये अपने आहड़ में कराया गया था। ऑप्शन सी है इसका करेक्ट आंसर। आहड़ में अपने अल्लट के द्वारा वराह मंदिर का निर्माण कराया गया था। और देखिए आहड़ को अपने अल्लट के द्वारा अपने दूसरी राजधानी भी बनाया गया था, ये भी आप ध्यान रखें। अल्लट अपने कौन था? अपने गुहिल वंश का शासक था। ये प्रश्न पूछा गया है अपने कि किस वंश के शासक ने अपने आहड़ को एकदम एक तरह से देखा जाए तो राजधानी बनाया था, दूसरी राजधानी तो अल्लट ने बनाया था और वराह मंदिर भी अपने अल्लट ने ही बनाया है। ऑप्शन सी है इसका करेक्ट आंसर। और देखिए हमेशा की तरह एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूँ जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना होता है। राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ सड़सठ, बासठ, छियासठ या देखिए इसमें टाइपिंग मिस्टेक हो गया है थोड़ा सा, ये चार ऑप्शन गलत है। इसका आंसर मैं आपको मैं ही बता देता हूँ आपको। उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई है। कब हुई है अपने? उन्नीस सौ चौंसठ में राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की। तो आपको आंसर क्या कमेंट करके, करके बताना है, इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? मुख्यालय, ये जल्दी जल्दी में थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक हो गया है। तो इसका आंसर क्या है अपने? उन्नीस सौ चौंसठ में अपने राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना हुई है, लेकिन इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। और पिछले वीडियो भी आपने नहीं देखे तो आप प्लेलिस्ट जाकर चेक कर सकते हैं।